जब बाहर के मुल्क हिंदुस्तान के मसले पर मजहबी लिंकेज अपने जोड़ जोड़ कर हिंदुस्तान को नसीहत देने की, डेमोक्रेसी सिखाने की वो देश कोशिश करते हैं जिनका इस मामले में कोई स्टैंड नहीं बनता, तो फिर आपके जैसे व्यक्ति की एक सामने आकर आवाज तो आनी चाहिए ना सर।
नहीं नहीं, अब आप सवाल पूरा मुकम्मल कर लीजिए, वरना फिर आप बोलेंगे मैं उधर ले जा रहा हूं, उधर ले जा रहा हूं। सवाल मुकम्मल कर लीजिए।
क्या आपको इसमें और तबसरे की जरूरत है सर? क्या एलैबोरेशन चाहिए आपको?
सुन, सुनिए सुनिए, अब आप 27 तारीख को बीजेपी के स्पोक्स पर्सन ने, मोहतरमा ने अनाप शनाप बक दिया प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। 29 तारीख को मेरा भाषण हुआ, उसी दिन हमने हैदराबाद में एफआईआर दर्ज कराया भिवंडी में, जिसमें माशाअल्लाह से आपने भी टीवी चैनल दिखाया। आपका हेमंत साहब का शुक्रिया बहुत बहुत कि आपने हमारा भड़काऊ भाषण दिखाया, जिसमें हमने कहा था कि देश के प्रधानमंत्री को अपने स्पोक्स पर्सन के खिलाफ एक्शन लेनी चाहिए। वो मेरे भी प्रधानमंत्री है, मैं पॉलिटिकली उनके खिलाफ था और रहूंगा, मगर देश के प्रधानमंत्री कब हरकत में आते हैं जिससे देश की बेइज्जती जरूर हुई, मगर इसका जिम्मेदार मैं नहीं हूं, इसका जिम्मेदार देश के प्रधानमंत्री सरकार है। जब हमारे वाइस प्रेसिडेंट प्लेन में है, कतर में लैंड करने वाले हैं, कतर की सरकार कहती है कि हम बैंक्वेट कैंसिल कर रहे हैं। जब वो पहुंचते हैं वेंकैया नायडू जी, तो वहां का कतर की फॉरेन एम्बेसी मिनिस्ट्री हमारे देश के एम्बेसडर को बुलाकर कहता है माफी चाहो। कौन जिम्मेदार है इसका?
सर मेरा, मेरा बहुत माफी के साथ असद भाई बीच में रोक रहा हूं, माफ कीजिएगा, आपका एक रिदम है जिसको मैं तोड़ रहा हूं।
नहीं नहीं मैं आ, नहीं नहीं बोलिए बोलिए।
मैंने आपसे सवाल कुछ और पूछा, मैंने आपसे सवाल, देखिए जिस समय उन देशों ने कहा तो आप बेशक बाद में प्रधानमंत्री को कहते आपको जो कहना था, वो आपके प्रधानमंत्री हैं, लेकिन क्या उस समय आपको नहीं कहना चाहिए था कि आप कौन होते हैं हमको बताने वाले हमारे मसलों में?
मैं आ, अरे सुनिए,
आप ये क्यों कहते हैं कि देखिए हम कह रहे थे तो नहीं सुना, वो कह रहे हैं तो आपने कार्रवाई की है, क्यों कहते हैं आप? आपके प्रधानमंत्री हैं, आप उनसे झगड़ा कीजिए, लेकिन बाहर के मुल्कों को नसीहत तो मत देने दीजिए।
अरे मेरा प्रधानमंत्री खुद दबाव में आ गया अरब के शेखों के, तो मैं क्या करूं? जब वो खुद दबाव में आ गया अरबों के शेखों के, तो आप मुझे क्यों खड़ा कर रहे हैं? आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? अच्छा आज की मिसाल लीजिए।
आपने एक भी जगह यह कहा कि बाहर के मुल्कों को यह दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए थी।
सुनिए सर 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 देखिए, सिर्फ पांच मिनट रह गए हैं, खत्म करने दीजिए। सुनिए, देखिए एक बात सुनिए, आज यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में चीन ने अमेरिका और भारत एक पाकिस्तान के एक अब्दुल रहीम मक्की को डेसिग्नेट करना चाहे टेररिस्ट, चीन वहां पर रोक लगा दिया। हाँ, अब ब्रिक्स समिट में प्रधानमंत्री क्यों जा रहे हैं बताइए आप? क्यों जा रहे हैं प्रधानमंत्री ब्रिक्स समिट में, आप बताइए ना। और आप बोलते हम नहीं बोले। अल कायदा ने जब कहा इस मसले पर, हमने कहा प्रॉफिट मोहम्मद की मोहब्बत में हमको जो करना है करेंगे, आप टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन दूर रहिए। पाकिस्तान के, पाकिस्तान देश में जाकर हमने भारत की बारे में कहा, हमने कोई एहसान नहीं किया, हमारा वतन है, वतन अजीज है। तो ये आपको पूछना भाई, आप ये आपको ये पूछना चाहिए था कि भारत के प्रधानमंत्री अरब अरब ममालिक के आगे क्यों झुक गए?
उनको नहीं झुकना चाहिए था और कहना चाहिए था कि मैं, हमारे पास डेमोक्रेसी है, हम देख लेंगे, मगर आपको 40% गैस आना है कतर से, 40% आपको ऑयल आना है। और फिर देखिए और सुनिए, आपको यह भी मालूम कि 80 लाख लोग वहां पर काम करते हैं, 55% रेमिटेंस आता है।
सर, ये आप, सर, सर,
भाई देश का प्रधानमंत्री अगर कमजोर पड़ जाता है तो इसकी जिम्मेदार मैं कैसा हूं?
एक बात मैं लगातार ऑब्जर्व कर रहा हूं असद भाई, और अब आप इसमें बताइए, आपने, हाँ वो देख रहा हूं मैं कि सॉल्यूशंस आपके पास किन किन चीजों के, मैंने देखा प्रॉब्लम्स आपने बहुत सारी बताई, कौन कौन लोग जिम्मेदार हैं ये भी बता दिया आपने। अब क्योंकि विश्वगुरु की तरफ हम बात कर रहे हैं, क्या है सॉल्यूशंस आपके मौजूदा दुश्वारियों का सॉल्यूशन बताइए आप।
सॉल्यूशन एक ही है कि संविधान में जो इक्वालिटी और राइट टू इक्वालिटी की जो बात की गई है, देश की सरकार को अनबायस तरीके से काम करने की जरूरत है। देश की सरकार जब तक नफरत का चश्मा लगाकर भारत के लोगों को देखते रहेगी, जो उनसे पॉलिटिकली उनसे डिफरेंस रखते हैं, तो फिर गलती उनकी है। इसका सोल्यूशन एक ही है कि अब आपको सत्ता मिली है, अब आप 8वें साल में हैं, भाई 8 साल में आपने क्या किया बताइए ना।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये पूर्वाग्रह दोनों ही तरफ से हैं, दोनों ही तरफ से पूर्वाग्रह छोड़े जाने चाहिए?
नहीं, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आप ये जरूर कह सकते हैं कि एक डिक्टेटोरियल गवर्नमेंट के आगे अपोजिशन को जिस तरह का अपना रोल निभाना था वो निभा नहीं पा रही है, तो मैं कहूंगा हां इसमें सच्चाई 50% है। इसलिए कि सबसे बड़ा कमजोरी कांग्रेस पार्टी है। जिस दिन कांग्रेस पार्टी खत्म हो जाएगी आप देखना बीजेपी सत्ता में से हट जाएगी।